हलो रिवान, वेलकम टू फार्मरोक्स यूट्यूब चैनल, फार्मरोक्स के यूट्यूब एच्चूकेसनल चैनल में आपका स्वागत है आज के वीडियो लेक्चर में हम डेटेल में स्टडी करेंगे सपोजिटरी बेस के बारे में तो ये हमारा पार्ट फार वीडियो लेक्चर है सपोजिटरी के उपर और आज हम सिखने वाले हैं सोग ग्लिस्रिन सपोजिटरी के बारे में एन मैक्रोगोल बेजिस की जो यूज किये जाते हैं सपोजिटरी को प्रिपेर करने के लिए तो basis का जो selection काफी important होता है suppository के अंदर और आज हम सिखें कि macrogol के जिसको हम polyethylene glycol के नाम से भी जानते कि PEG उसका नाम बनता है polyethylene glycol और दुस्क्रे वर्ड में हम उसको macrogol भी कहते हैं उसी तरह से ये जो soap glycerin जो आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे यह जो soap glycerin based वगरा है तो वो भी यूस किया जाते है suppository को prepare करने के लिए तो जानते हैं detail में ये basis के बारे में और सीखते हैं detail में तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of pharma rocks thank you for being one leg family of pharma rocks updated रही है pharma knowledge के साथ, access कर ये study material को test series and video lecture pharma rocks के mobile application के उपर तो अगर आपके पास android phone है तो download कर सकते हैं pharma rocks का android application google play store पर से अगर आपके पास iPhone है तो app store पर से भी download कर सकते हैं link आपको description box के अंदर मिल जाएगी तो अब समझे कि जो हम suppository के बारे में सीख रहे हैं कि suppository मतलब ऐसे preparations कि जो semi solid doses हम कहते हैं और उनको हमारे अलग अलग body orifice and body cavities के अंदर जो है वो insert किया जाता है तो body orifice मतलब कि ऐसे body cavities के जहाँ पे यह suppository को insert किया जाते हैं जैसे कि vaginal cavity है रेक्टम है urethral cavity as well as nozzle and ear cavities के अंदर पे उनको insert किया जाता है और जहाँ पे वो क्या होते हैं melt होते हैं soap ठाज जाते हैं और dissolve होते हैं body temperature के उपर और release करते हैं उनके अंदर रहे medication को at that particular site और provide करते हैं local action या फिर systemic action तो यह सब मैंने आपको detail में part 1, 2 and 3 lectures के अंदर already समझाया है तो जो student directly यह part 4 देख रहे हैं तो जरूर से part 1, 2, 3 check करें suppositories का कि जहाँ पे हमने यह वाला table भी detail में study किया था कि suppositories के अलग-अलग types हमने सीखी तो और यह भी काफी important question है आपके लिए कि reactal suppository होती है vaginal suppositories के जिनको हम paceries भी कहते है vaginal paceries उसके बाद जो bogies तो जो type के excipient ही है कि जैसे कोई आप tablet बनाते हो और tablet में अलग-अलग excipient यूज़ करते है उसी तरह से कोई liquid doses form में अलग-अलग excipient यूज़ होते है vehicle यूज़ किया जाते है solvents वगरा यूज़ होता है same like that यहाँ पे भी जो suppository जो आपको semi solid doses form बनाना है तो जितने भी semi solid doses form है वो सभी के अंदर जो base होता है उसका काफी important होता है कि जैसे आप कोई cream बनाते है तो भी उसका base काफी important है ointment prepare करते है तो भी उसका base काफी important है तूसी तरह से suppository के base कि जो चाहे hydrophilic होते हैं और hydrophobic भी होता है और दोनों टाइप के यह suppository base use किया जाते है और उनका main concept हमारा यह होता है कि हम उनको body cavities के अंदर insert करते जिसके करन वो melt होने चाहिए just below the body temperature 37 कि हमारा जो body temperature 37 होता है उसके नीचे वो खास dissolve हो जाने चाहिए melt होने जाहिए कि because अपनी जो medication वो proper वो side पे release करवा सके तो जरूरी है कि जो भी suppository base हम use कर रहे है उसके पास एसी property हो कि वो body temperature से कम temperature पे आसान इसे melt हो जाए और अपने medications को release करें because हमारा body temperature है 37 फिर वहाँ पे वो dissolve हो जाएगी कि लिए कि यह suppository है तो अच्छे से dissolve हो जाएगी हम कहते है active pharmaceutical ingredient और जब API वहाँ पे release होग जाएगा तो अपने pharmacological action देगा और जो भी disease and disorder की treatment हो जाएगी so यहाँ पे main बात है कि body temperature पे यह मेज मुल्ड अच्छे से melt होने चाहिए तो हमने oleaginus base के बारे में सीख लिया cocoa butter है थी यह ब्रोमाइल जिसको हम कहते है synthetic fats and hydrogenated oils के बारे में भी समझा कि जो suppository base के बारे में के अंदर use किया जाते हैं previous lecture में glycero gelatin base के बारे में सीखा और आज हम सीखने वाले हैं soap glycerin and macrogol के बारे में तो soap glycerin suppositories की यहाँ पे देखो जो आप देख रहे हैं diagram के अंदर कि यह suppositories के अंदर large quantity में रहता है glycerin up to the 95% यहाँ पे लिखा है कि large quantity of glycerin up to 90% 95% is present in this formulation की जिसके करण जो glycerin की quantity ज़्यादा है तो glycerin के quantity ज़्यादा होने के करण आप देख सकते कि नीचे जो यह suppositories आप देख रहे हैं यह वाले और समझे कि उसके अंदर light थोड़ा सो आप color वगेरा भी add करते तो इस type के जो suppositories आप produce कर सकेंगे कि जो काफ़े attractive रहेगी look के अंद तो in this case gelatin and curd soap और sodium stearate which make the glycerin sufficiently hard for the suppositories यहाँ पर क्या किया ज़्यादा है कि जो glycerin के अंदर hardness provide करने के लिए दो चीज एड़ की जाती है एक तो curd soap और दूसरा gelatin कि gelatin भी use किया जाता है curd soap भी use किया जाता है या फिर उसके अंदर आप sodium stearate जो है वो use कर सकते हैं तो यह ingredients क्या करेंगे कि proper hardness provide करेंगे कि जो proper consistency maintain होगी आपके यह glycerin के रुजिस के करन आप जो है उसको अच्छे से mold के अंदर set करके suppository जो है वो बना सकते हैं तो further the soap help in the discharge of glycerin from the suppository अब जो आप soap बनाते हैं और साथ में यह glycerin है तो soap glycerin जो है वो क्या करेगा help करेगा आपके suppository के अंदर glycerin को discharge करने के लिए कि glycerin जो है वो release होगा due to the help of this soap किसी के करन इसको soap glycerin suppository कही जाते है बिकर उसके जो main preparation के अंदर जो कर्ड सॉप भी यूज किया जाता है sodium stearate and gelatin so the soap glycerin suppository have a disadvantage that they are very hygroscopic उसके अब disadvantage हम देखे तो काफी hygroscopic nature में रहेगा बिकर ग्लिसरीन कंटेंट जितना increase होगा उतनी hygroscopic जो है वो enhance होने वाली है तो यहाँ पर जो आप देख रहे हैं कि glycerin suppository का ये container आप देख सकते है and उसका use भी लिखा है कि constipation relief in minutes के कुछ समय में ही तुरंत आपको constipation में से वो relief देता है because हमने जाना कि glycerin जो है वो lexative and purgative के तोर पर काम करता है और constipation के treatment के अंदर उसको हम use कर सकते हैं but उसका disadvantage यह है कि hygroscopic nature है therefore they must be protected from environment और atmosphere और जिसके करन उनको proper wrap किया जाता है प्रेपर के अंदर and tinfoil के अंदर या फिर proper pack कर सकते हैं उसको airtight containers के अंदर कि आप बाजू के diagram में जो देख रहे हैं कि proper airtight container जो है आप यह देख सकते हैं कि जिसके अंदर यह suppositories को अच्छे से जो है वो क्या किया हुआ है pack किया हुए तो packing यहाँ पर खास important है कि जब आप soap glycerin suppositories बना रहे तो ऐसे suppositories होती है hygroscopy की nature क्योंकि वह atmosphere में से जो moisture है वो gain कर सकते हैं तो moisture gain करेंगे तो उसकी जो consistency bigger सकती है suppositories जो है वो खराब हो सकती है तो उसको prevent करने के लिए आपको अच्छे से teen foil के अंदर या फिर अच्छे से wax vapors के अंदर wrap करना पड़ेगा proper packing करना पड़ेगा airtight containers के अंदर अब जो बात आते हैं polyethylene glycol basis, macrogol basis तो उससे पहले previous slide में एक बार फिर से हम लोटते हैं तो soap glycerin suppositories में आपको एक और point यहाँ पर add कर सकते हैं कि इनके use के बारे में कि soap glycerin suppositories usually क्यों बनाए जाते हैं तो जो constipation जो होता है उसके treatment के लिए specially soap glycerin suppositories बनाए जाती है बिकाज हमने जाना था कि जो glycerin है वो as a alexative वगेरा भी काम करता है constipation के treatment में वो help कर सकता है तो यह soap glycerin suppositories जिनको constipation है उनके लिए specially design किया जाते हैं और काफी helpful सा भीत होती है constipation वगेरा के treatment के अंदर फिर जो अभी हमने बात की कि macrogol basis कि title slide में ही मैंने आपको समझाए कि था कि macrogol base मतलब कि polyethylene glycol कि जिसको हम sort में PEG लिखते है polyethylene glycol तो macrogol also known as a polyethylene glycol and it is used as a medication to treat constipation in children and adults ये point खास समझे कि जो macrogol basis का selection तो ये एक तो suppository base का भी काम करेगा और साथ हो साथ उसके पास जो medicated action है कि वो constipation के treatment में use किया जा सकता है तो एक तो base तो है ही plus साथ हो साथ active pharmaceutical ingredient के तोर पे भी काम करेगा कि base के तोर पे आप उसकी proper suppository बना सकते है और API के तोर पे वो काम करेगा कि constipation के treatment के अंदर आप उसको use कर सकोगे तो double benefit यहाँ पे मिलते है polyethylene glycol base यूज करने से तो जब आपको target यह होता है कि आपको ऐसे suppositories बनानी है कि जो specially आप constipation के जो patients होते हैं उनके लिए prepare कर रहे है तो उस वक्त आपका यह base selection काफी अच्छा सा भीत हो सकता है because यह children and adult दोनों के लिए जो PEG base वाली suppository बनाने के लिए use किया जा सकता है और directly यह PEG की जो pharmacological action है कि जो lexative का काम करेगा तो constipation जिनको है उनके लिए यह base रहेगा तो जो polyethylene glycol है तो वो क्या है तो एक type का polymer है कि उसका नामी देखो एक तो poly लिखा है और लिखा है यह ethylene मनलब कि उसके composition में रहा है यह ethylene and water तो polyethylene glycols are polymer of ethylene oxide and water कि जो हम water कहते है H2 and ethylene oxide यह दोनों के combination से बना हुआ यह polymer है तो यह आप देखो यह जो polymer आप देख सकते है यह आपे जो कुछ solid form में है तो यह PEG का यह 1000 अलग-अलग grade होते है उसके अलग-अवेलेबल तो यह solid form वालब polyethylene glycol आप देख सकते है and कुछ जो है वो liquid form में भी होते है तो prepare to various chain length, molecular weight and physical state like solid and liquid अलग-अलग form के अंदर यह polyethylene glycol को बनाया जाता है by polymerization between the ethylene oxide and water कि जिससे हमें polyethylene glycol मिलता है उसका जो famous marketed नाम है वो है macrogol है and available in solid as well as in a liquid form तो यहाँ पर देखिए उसके अलग-अलग grades आप देख सकते हैं कि यह है PEG 400 फिर यह PEG 600 देख सकते हैं PEG 3350 तो PEG 400 है फिर PEG 300 आप देखोगे तो वो कैसे होंगे clear होंगे and colorless liquids available है कि जो आप खास अच्छे से ध्यान रखे बाजो में diagram में भी आप देख सकते हैं कि PEG 300 वाला जो grade है and PEG 400 है तो यह clear and colorless liquid है कि यह वाला diagram आप देखो तो वीकर के अंदर जो polythylene glycol आप देख सकते हैं that is completely clear and colorless liquid अब जैसे जैसे उसका molecular weight बड़ेगा long chain आप polythylene glycol बनाओगे तो वो क्या होगा अब दिमें-दिमें semi solid की अगर आगे बड़ेगा कि 600 वाला यह जो देख सकते हैं PEG 1000 है वो आपको semi solid type के मिलेंगे और जो higher grades है उसके those having average molecular weight of greater than 1000 wax like white solid with the hardness increasing with and increasing in the molecular weight जैसे जैसे आप उसके molecular weight increase कराओगे तो यह वाला देखो PEG 3350 तो वो completely wax like solid type के जो content आप उसका देख सकते हैं तो जैसे जैसे molecular weight increase होगा polythylene glycol के जो base है उनका जो transformation हो सकता है solid से semi solid और फिर वहाँ से solid की form में तो main concept यहाँ पे है polythylene glycol की जो आपको बनानी है तो यह नीचे जो table है उसके उपर आप अच्चे से ध्यान रखें तो previous slide के अंदर आपने समझा कि जो PEG है वो molecular weight के basis के उपर आपको अलग-अलग form में मिलता है कि एक उसका form आपने देखा solid form देखा liquid form भी देखा और semi solid भी आपने देखा उसके अलग-अलग doses form तो PEG जो है वो तीन अलग-अलग form में आपको मिलता है solid, liquid as well as semi solid तो जब आपको उसके suppository बनानी है तो proper combination यूज किया जाता है एक से ज्यादा अलग-अलग बीज इसका कि आप आप देखो नीचे जो table है वो मैं आपको समझाता हूँ अच्छे से कि by you choosing a suitable combination a suppository base with the desired characteristics can be prepared कि proper जो आपको characteristics चाहिए उसके according to आप suppository बना सकते हैं तो यहाँ पे देखो चार अलग-अलग formula है यह जो first है उसको समझे कि आप F1 लिखते है तो वो आपकी formula 1 है तो first formula में आप क्या करते है macrogol 4000 जो है उसको around 33% जितना लेते है macrogol 6000 को लेते आप 47% और water को लेते है 20% तो नीचे आप calculation करोगे तो total आपको मिलेगा 100 कि जब समझे कि आप 100 gram बना रहे है या फिर 100 ml के अंदर total कर रहे है तो proper 100% करने के लिए आप जो है वो 33% जितना macrogol यूज़ करेंगे 47% जितना यूज़ करेंगे macrogol 6000 एंड बाकी का remaining जो है वो आप water add करेंगे to make it 100% उसी तरह से second जो formula देखे F2 समझे कि आप इसको कहते है तो F2 के अंदर 33% यूज़ किया जाता है macrogol 1540 फिर macrogol 6000 जो है आप 47% लेते है एंड तिसरा water को आप लेते है 20 तो इसका भी आप total करोगे तो वो भी आपको मिलेगा 100 फिर तीसरा आप ऐसी formula design करते है कि जिसके अंदर आप जो macrogol 400 है कि जो liquid state में है उसको आप 20% लेते है और यहापे water आपने नहीं लिया because water के option में आपने macrogol जो है वो use किया कि जो liquid form है already फिर बाकी के दो ingredients आपने common रखे कि जो macrogol 1540 आपने यहाँ पे रखा and macrogol 6000 की जो 47% तो यहाँ पे भी हो गया total 100 बट यहाँ पे आपने changes क्या किया water के option में आपने liquid वाला macrogol है use किया 20% में अब आप क्या करते है final formula की जो F4 है तो यह formula के अंदर आप जो macrogol 1000 यूज करते है 75% जितना and macrogol 4000 यूज करते है around 25% और यह भी होगा है आपका 100 इस तरह से अलग-अलग आप ratio बना रहा है कि macrogol के जो अलग-अलग grade से अलग-अलग जो उसके composition से उसको proper आप combination में अलग-अलग ratio के अंदर लेकर final जो है वो decide करेंगे evaluation के basis के यह चारो formula में से कौनसी formula से सबसे अच्छे suppository जो है वो तैयार हो रही है तो macrogol basis के आप advantage समझते तो उसके advantage क्या है तो this polyethylene glycol can be blended together to produce suppository base with varying melting point dissolution rate and physical characteristics कि जैसे हमने अभी चार formula देखे F1 F2 F3 and F4 यह चार अलग-अलग formula के according to आपको क्या होगा कि आप melting points के basis का अलग-अलग करा सकते है कि समझे कि F1 का melting point आपको अलग में लगा F2 का अलग में लगा F3 F4 उसी तरह से चारो में आपको अलग-अलग dissolution rates भी मिलेंगे and उनके physical characteristics तो यह benefit रहेगा कि जब उसके basis को आप आपके तरीके से जितना आपको जिस तरह से dissolution rate चाहिए जिस तरह से आपको melting point चाहिए उस तरह से उनके जो ratio है उनके जो combination है वो आप बना सकते हैं और उसके अलग-अलग trials लेकर एक final जो है formula confirm कर सकते हैं फिर higher proportion of high molecular weight polymers produce preparations which release the drug slowly and are also brittle अब समझो कि आप high molecular weight वाले polymer use करोगे macrogol के तो उनसे बनने वाली जो suppository कैसी होगे थोड़ी hard बनेगी because जैसे जैसे melting molecular weight increase होता जाता है हमने देखा कि polyethylene glycol पाहले liquid में था कि जो उसका molecular weight कम था जब उसका molecular weight increase किया तो वो semi solid बना और फिर solid wax like वो तयार होता था तो जैसे जैसे आप high molecular weight वाले polymer use करोगे suppository के लिए तो उनसे बनने वाली जो suppository कैसी रहेगी hard रहेगी अगर suppository काफी hard रहेगी तो वो drug भी उसके अंदर से काफी slowly release करेगी जग आपको sustained release चाहिए तो उस type से बनाए और जब आपको fast release चाहिए तो उस type से low molecular weight वाले macrogol use कर सकते हैं so less brittle produce which release the drug more readily can prepare by mixing the high polymers with medium and low polymers कि जब high molecular weight वाले polymers को आप समझो कि low या medium वाले के साथ mix करके suppository base तायार करते हैं macrogol का तो वो काफी fast जो है वो medication को release करवाएगा तो main concept यहाँ पर यही एक ही है कि आपको molecular weight का पता होना चाहिए कि molecular weight जिसे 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 जो है वो increase होता है तो molecular weight increase होगा वैसे वैसे suppose इतनी कि जो hardness है वो भी enhance होगी hardness बनेगी तो जो drug release जो है वो slow हो जाएगी तो यह concept को use करके आप combination बना सकते कि आप उसकी hardness कम करवाएगे तो उसके लिए आपको high molecular weight के साथ low molecular weight वाले polymer mix करने होगे कि जिसे hardness कम हो hardness कम करवाओगे तो drug release जो हो होगा faster होगा तो the melting point is often the mixture generally have a melting point above 42 or around 50 degrees Celsius अब यह जो suppositories बनती है उनके melting point 42 या फिर around 50 के आसपास होते है कि 42 से उपर या फिर 50 degrees Celsius के आसपास होते है कई बार क्या होता कि जो हम cocoa butter के suppository की जो बात करते थे कि जहाँ पर काफी hot climate से वाँ पर क्या होता कि अगर आप उसको refrigerator के इंदर store नहीं करते तो वो automatically melt होना start करते है जबकि यह suppositories up to 50 degrees Celsius तक stable रही सकते है कि मनलब कि आप refrigerator में उनको नहीं रखते तो भी यह suppository की जो consistency है वो proper maintain रहेंगी तो यह काफे benefit है उसका advantage कही सकते है because of the high melting point they do not melt in the body cavities and gradually dissolve and disperse and releasing the drug slowly तो यह क्या करेंगी कि जब आप उसको उस तरह से तयार करते कि जिनके melting point आपको काफी high मिले अब high melting point तब मिलेंगे कि जब आप molecular weight भी क्या करवाएंगे increase करवाएंगे कि molecular weight जैसे जैसे बढ़ेगा melting point भी increase होगा उनका तो आप यहाँ पे खुद formula के अंदर adjust करके यह melting point उनके enhance भी करवा सकते है decrease भी करवा सकते है अगर molecular weight increase है आपके basic के जो formulation का तो उस वक्त जो suppository तयार होगी उसका melting point रहेगा ज्यादा और वो drug slowly release करेगी और समझे कि melting point आप reduce करवाते हैं तो जो suppository बनेंगे उसका molecular weight जो है and melting point दोनों down होगे जिससे वो काफे fast release होगी प्रॉपर ये suppository design कर सकते है based on your own suitability कि आपको fast release चाहिए तो fast release वाली बना सकते है slow release चाहिए तो slow release वाले भी suppository बना सकते है by using macrogall basis तो drug release depends on the dissolving rather than melting तो यहाँ पर melting के basis पर drug dissolve नहीं होगी but it is deep based on the dissolving कि कई बार melt होता है तो drug dissolve हो जाती है absorb होना start कर देए but यहाँ पर main dissolution खास important रहेगा and they do not stick to the wall of the mold since they contract significantly on cooling तो यह जो है वो mold के साथ stick नहीं होते तो एक benefit यह रहा कि आपको lubrications अगेरा करने की ज़रुरूरत नहीं है mold के अंदर तो यह था हमारा lecture about macro goal and PG basis basis next जो है most IMP based की जो है synthetic fats बहुत बार एक्जम्स के अंदर यह synthetic fats के बार में पूछा गया है कि synthetic base कौन से है उनके examples वगेर आपको याद रखने हैं और साथ साथ यह इनको emulsifying basis भी का आ जाता है तो दुनों टाइप से question पूछा जाता है कि emulsifying basis तो उसके भी यह एक्जम्पल है कि विट आप सोल जो आप यहाँ पे देख सकते हैं तो वो भी एक synthetic base है उसके लाब अभी और दो synthetic base की जो हम detail में सिखें के lecture के अंदर के जो रहेगा part 5 on a suppository तो एक्सेस करिये study material को test series, video lecture, farmer rocks के अप उपर join कर सकते हैं whatsapp group एक्सेस करिये study material, test series and video lecture farmer rocks के अप उपर so good luck and all the best